जिसके कान हो वो सुन ले, जिसकी आँखें हों वो देख ले। हम उन लोगों के लिए विशेष धन्यवाद देना चाहते हैं जो हमें SBI पे, google pay और PayPal लिंक के द्वारा हमारी सेवकाई में बोते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से आप भी बो सकते हैं। ये हमारे तीन चैनल्स हैं और अब आप हमें टेलीग्राम पर भी ढूंढ सकते हैं।
तो मैंने स्वप्न देखा कि कोई बकरा है और कोई तांत्रिक है और गड़ासा से लेके बकरे को काट रहा है उसके गले को, और जैसे गड़ासा चला उसके गले पर पूरा ब्लड मेरे ऊपर आ गया। और ये सीन मुझे बहुत ही मतलब डरावना, भयंकर, बिल्कुल मैं डर गई। और फिर मेरे पेट में जो है दर्द उठने लगा और वो दर्द धीरे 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 बढ़ना शुरू हुआ। और
इस दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके लिए कोई प्रार्थना करने वाला तक नहीं है। आज जो गवाही हम आपके लिए लेकर के आए हैं, इसमें आपको पता चलेगा कि कैसे अंधकार की शक्तियाँ इंसानों के जीवन को बर्बाद करती हैं। अगर आपका भरोसा भी भविष्यवाणियों से उठ चुका है तो ये गवाही आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और प्रभु यीशु मसीह किस तरह से इंसानों को बचाने के लिए बीच में आते हैं जब कोई उन्हें सच्चे दिल से पुकारता है। आइए इस गवाही को हम देखते हैं।
सबको जय मसीह की। मेरा नाम Vidya prakash है और मैं वाराणसी ज़िले के एक हिंदू परिवार में मेरा जन्म हुआ और जन्म से ही मेरी मूर्ति पूजा और कर्मकांडों में अटूट आस्था थी। और लेकिन बारहवीं पास करने के बाद मेरी शादी एक ऐसे परिवार में हुई जो निरंकारी का सत्संग करते थे। मेरे हस्बैंड उस समय बीए कर रहे थे और बीए करने के बाद वो इलाहाबाद में सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे थे और मैं घर में रहती थी फैमिली के साथ में। ससुर जी निरंकारी के सत्संग के प्रमुख थे और लेकिन हमारे जो सास ससुर का आस्था थी वो तंत्र मंत्र में बहुत गहरी थी और वो तांत्रिक पे बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे। जबकि निरंकारी मिशन में तंत्र मंत्र के लिए मना किया गया है कि हमें तांत्रिक ओझा या मूर्ति पूजा नहीं करनी है, फिर भी वो लोग चोरी चुपके से मतलब सत्संग का मतलब करते थे, लेकिन वो तांत्रिक का भी सहारा लेते थे। जैसे ही मैंने बेटे को कंसीव किया दो तीन महीने के बाद और मेरी तबीयत जो है कि ख़राब होने लगी और मुझे चक्कर आना और दर्द, बैक पेन होना, बॉडी पेन होना, फिर रात में बुरे बुरे स्वप्न आना, भय का बिल्कुल माहौल था। फिर रात में जब मैं सोती थी तो मुझे डरावने डरावने सपने आते थे। कभी कभी मतलब लेडीज़, कोई जेंट्स है तो मतलब विकराल रूप, डरावना सा रूप करके ऐसे करके आते थे। तो अजीब अजीब चेहरे, अजीब अजीब मतलब कि पिक्चर्स जो है कि मुझे सपने में आते थे और जिससे मैं बिल्कुल डर जाती थी और फिर मेरी नींद गायब हो जाती थी, घबराहट होने लगती थी। फिर मैं किसी से ज़्यादा बताती नहीं थी, थोड़ा बहुत शेयर करती थी मम्मी के साथ में। तो फिर वो भी कई तांत्रिकों के पास लेके गई, दिखाई मुझको। थोड़ी देर के लिए तो राहत होती थी, बट फिर से वैसे मेरी तबीयत हो जाती थी।
सो ऐसे समय बीतता गया, लेकिन जब छः छः महीना पूरा हुआ और सातवां जब लगा तो और भी मेरी तबीयत ख़राब होने लगी, पेट में दर्द, कहीं चक्कर आना, सर दर्द, मतलब दिन पर दिन मेरी फिज़िकली भी स्थिति डाउन होती जा रही थी और मेंटली भी मैं बहुत डिस्टर्ब थी, तनावग्रस्त रहना और डर, भय और जैसे चक्कर आना, बिल्कुल लग रहा पूरा ज़मीन घूम रही है ऐसे करके, और वीकनेस काफ़ी लगती थी। फिर मम्मी एक बार तांत्रिक के पास लेके गई और वहाँ पे जो है एक मुसलमान थे, उन्होंने देखा और एक बात उन्होंने बताई कि मतलब ये जो पेट में बच्चा है आपके बहू के, ये लड़का है और सात महीने का था वो, और बोले कि शनि ग्रह है जो मतलब लगा हुआ है मुंह फाड़े खाने के लिए इसको, कि ये बच नहीं सकता है, अगर बच गया तो बहुत ही कीर्तिमान यशमान होगा और आप लोग बहुत ऊंचाई पे जाएंगे। ले, लेकिन इसको राहु और शनि का जो ग्रह है इसको खाने के लिए जो तैयार है, सो बचने की मुश्किल मतलब उम्मीद कम है। अगर बच गया तो बहुत अच्छे आप लोग ऊपर ऊपर जाएंगे, लेकिन अगर नहीं बचा तो बहुत ही डाउन मतलब आप लोग हो जाएंगे। सो वहाँ के आने के बाद फिर मेरी और ज़्यादा तबीयत, मेरा मेरा जो दर्द था और बढ़ गया और फिज़िकली मतलब फीवर आना शुरू हुआ और बुखार जैसे लग रहा उतर नहीं रहा है। फिर सा, सातवें महीना के बाद फिर आठवां महीना लगा तो वो चीज़ें, और रात में मैं स्वप्न देखती थी जैसे काली काली आकृतियाँ आ रही हैं, चेहरा बदल बदल के डराने के लिए। एक दिन तो मैं जब आठ महीने पूरे होने वाले थे तो मैंने स्वप्न देखा कि कोई बकरा है और कोई तांत्रिक है और गड़ासा से लेके बकरे को काट रहा है उसके गले को, और जैसे गड़ासा चला उसके गले पर पूरा ब्लड मेरे ऊपर आ गया। और ये सीन मुझे बहुत ही मतलब डरावना, भयंकर, बिल्कुल मैं डर गई। और फिर मेरे पेट में जो है दर्द उठने लगा और वो दर्द धीरे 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 बढ़ना शुरू हुआ और तीन दिन तक मतलब दर्द होता रहा। सब जैसे मैं आँख बंद करती, सोने की कोशिश करती, वैसे ही जो है कि वो सीन मेरे सामने आ जाता और बार बार वो सीन आ जाता, मैं सो नहीं पाती थी। और मेरा दर्द जो है पेट का बढ़ने लगा और सर में कभी लग रहा है कि पेट का दर्द सर में जा रहा तो सर फट जाएगा, और पेट में दर्द है तो पेट फट जाएगा, ऐसे लग रहा है। इतना भयंकर दर्द था, असहनीय पीड़ा थी। और फिर एक दिन बीता, दो दिन बीता और तीसरे दिन वही दिवाली का दिन था और उसी दिन जो है शाम को और मतलब मैंने आठ महीने के एक बेटा को जन्म दिया और उसको इलाज न मिलने के कारण घर पे ही डिलीवरी हुई थी और मृत्यु हो गई और उसके मृत्यु के एक घंटे बाद ही तांत्रिकों को बुलाया गया घर पे। और उस समय तो मैं, मुझे डिलीवरी हुई थी तो याद था और डॉक्टर के पास जाने के बजाय हमारे घर में तांत्रिक ओझाओं को बुलाया गया। और तांत्रिक ओझा जब घर में आए तो जैसे उसके पहले तो मैं नॉर्मल थी बिल्कुल, कोई समस्या नहीं थी मेरे को, सब मुझे मतलब याद था। और जैसे तांत्रिक लोग आए और वो अपना तंत्र मंत्र करना शुरू किए, फिर मैं मेंटली जो है डिस्टर्ब हो गई और फिर मुझे याद नहीं मैं क्या बोल रही हूँ, कैसे कर रही हूँ। और क्योंकि दुष्ट आत्मा का इतना ज़्यादा प्रकोप जो मेरे बच्चे को भी मार दिया और मैं भी मेंटली डिस्टर्ब हो गई, तो मैं क्या बोल रही हूँ, क्या हरकतें करूँ, मुझे कुछ भी मालूम नहीं था। और वो लोग शायद दुष्ट आत्मा को निकलने के लिए जो भी हमें नहीं एक्टिविटीज़ करना चाहिए, इसके कारण जो है कि मेरी, मुझे मारा पीटा गया। और फिर इसके बाद जो है कि मारने पीटने के बाद मैं और मेंटली डिस्टर्ब हो गई, मैं बिल्कुल पागल हो गई थी, मुझे कुछ याद नहीं मेरे साथ क्या हो रहा है। और फिर जो है कि मुझे घर के अंदर रखा जाता था और चैनल लगा हुआ था मेन गेट में, जो है ताला लगा के रखा जाता था, कहीं मैं बाहर भाग ना जाऊँ, क्योंकि मेरी मानसिक स्थिति बुरी तरह से बिगड़ चुकी थी और मुझे कुछ भी याद नहीं है कि मतलब मुझे कैसे रहना है, कैसे खाना, क्या बोलना, कुछ नहीं। और फिर जो है कि एक हफ़्ता तक मुझे ऐसे ताला के अंदर बंद करके रखा गया। एक हफ़्ते के बाद फिर मेरे मायके वालों को सूचना दी गई और मेरे मायके वाले को बुलाया गया। और जब मायके वालों को बुलाया गया तो जब लोग वो आए तो उसी रात फिर तांत्रिकों को बुलाया गया हमारे घर पे। और फिर तांत्र तांत्रिक लोग आए और उस दिन भी मेरी बहुत ही बुरी तरह पिटाई की गई, मैं बहुत बुरी तरह से ज़ख्मी हो गई। और रात भर किसी तरह बीता और सुबह ही फिर मायके वालों के साथ उसी हालत में मुझे मेरे मायके भेज दिया गया। और फिर मायके जाने के बाद वहाँ परिवार वालों ने भी डॉक्टरों को इलाज करवाया और धीरे धीरे मेरी स्थिति सुधरने लगी। लगभग एक साल तक मैं मायके में रुकी हुई थी और इलाज के दौरान जो है कि धीरे धीरे मैं ठीक होने लगी और मैं मानसिक रीत से और फिज़िकली भी जब स्वस्थ हो गई, एक साल के बाद फिर मुझे जो है कि ससुराल लाया गया। और ससुराल आने के बाद वही माहौल था, कोई भी परिवर्तन नहीं था, वही तनावग्रस्त माहौल, वही तंत्र मंत्र की वो बातें वहाँ पर थी। और फिर जो है कि दो साल के अंदर फिर तीन बच्चे मेरे मिसकैरेज हुए और दिन प्रतिदिन मेरी हालत और बिगड़ती चली जा रही थी। मैं मानसिक और शारीरिक रीत से पूरी तरह से टूटती जा रही थी और कोई भी मतलब क्योंकि ससुराल वाले तंत्र मंत्र में विश्वास रखते थे तो वो तांत्रिक को, ओझा को हर जगह दिखाते थे, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं, कोई लाभ नहीं हुआ मेरे को। और उसी स्थिति में चलता रहा। और 2002 में जो है कि फिर मैं आई अपने यहाँ मायके, क्योंकि वहाँ सब लोग मतलब कि जवाब दे दिए कि कभी ठीक नहीं हो सकती। और वहाँ M B B S M D doctor को भी दिखाया गया, तो M B B S M D doctor ने बोला कि आप तो कभी ठीक नहीं हो सकती, कोई ठीक नहीं कर सकता। तांत्रिक लोगों ने कहा आपको कोई ठीक नहीं कर सकता है। और M B B S M D doctor ने बोला आप कभी माँ नहीं बन सकती हैं। और फिर क्योंकि ऐसे मतलब घर से मुझे भेजा गया कि ना तो हम माँ बन सकते हैं, ना तो हम बीमारी से कभी ठीक हो सकते हैं, ना ना तो हमें दुष्टात्मा से आज़ादी मिल सकती है। सो जब मायके में आए तो वहाँ पर मेरी मौसी जी थी जो कि 2002 में वो जब सुनी कि मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो मुझे देखने के लिए घर पे आई। और वो एक मसीही थी, वो प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करती थी। उन्होंने प्रभु यीशु मसीह के बारे में मुझसे बताया कि परमेश्वर का अद्भुत प्रेम प्रभु यीशु मसीह में प्रकट हुआ है, जो कि तुम तुम्हें बचाने के लिए, तुम्हारे पापों के लिए उन्होंने अपनी जान दे दी है, ताकि तुम सारी बीमारी से और दुष्टात्मा से आज़ाद हो जाओ और निराशा से भी तुम आज़ाद हो जाओगी। तो यदि आप विश्वास करेंगी तो पूरी तरह से जो है प्रभु यीशु मसीह न केवल बीमारी से, दुष्टात्मा से आपको आज़ाद करेंगे, परंतु आप नर्क से और जो है कि पाप और श्राप के बंधन से भी आज़ाद हो सकती हैं। बट मैंने, क्योंकि मैं हिंदू बैकग्राउंड से थी और वहाँ सत्संग का उस समय मेरे उसमें वो था, विश्वास था, आस्था था, तो मैंने विश्वास नहीं किया उस समय में, क्योंकि मैं दुष्ट आत्मा से ग्रसित थी। तो उनकी बातें मुझे बहुत बेचैन करने लगी, गुस्सा आने लगा, इतना क्रोधित होगी कि क्यों यीशु मसीह के बारे में बता रही हैं। और यीशु मसीह के बारे में मुझे ऐसा लगता था कि वो ईसाई के देवता हैं या विदेशी धर्म है, हम तो हिंदू लोग हैं तो हम क्यों मतलब उस पर विश्वास करें। और मुझे यीशु मसीह का नाम सुन के इतना चिढ़ मचती थी, इतना गुस्सा आ, आ गया और हमने कहा मैं तो कभी भी यीशु मसीह पर विश्वास नहीं कर सकती हूँ। बट वो बता करके चली गई।
विद्या की मौसी इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझ गई थी कि यहाँ पर शैतान का काम हो रहा है और विद्या के लिए उन्होंने उपवास प्रार्थना करना शुरू कर दिया।
लेकिन मेरी मौसी जो है मेरे लिए जैसे यीशु मसीह के बारे में बताया था, उसके बाद से वो हर मंगलवार को जो है उपवास प्रार्थना जो है लगातार करती रही। तो लखनऊ में भी आने के बाद यहाँ भी तंत्र मंत्र वालों को, मौलवियों को दिखाया गया, डॉक्टरों को दिखाया गया, हर जगह जहाँ सुनते थे, कहीं इलाहाबाद में शाहजहाँपुर है तो लखनऊ है, जौनपुर, जहाँ सुनते थे कि वो व्यक्ति ठीक कर सकता था तो वहाँ वहाँ हमारे परिवार वाले लेके गए। लेकिन सब लोगों ने जवाब दे दिया कि आपको कोई भी ठीक नहीं कर सकता। और मैं टेंशन में थी कि मेरे जीवन का तो कोई महत्व नहीं, ना तो मैं माँ बन सकती हूँ, ना कभी ठीक हो सकती हूँ, और मेरी तबीयत वैसे ही जो है दिन प्रतिदिन स्थिति बुरी होती जा रही थी। मैं और फिर मैंने कोशिश किया कि मैं अब सल्फास की गोली खा करके मैं अपने आप को ख़त्म कर लूँगी। और मैं सात महीने तक स्ट्रगल की। मैं एक मन तो आता था, दुष्टात्मा तो चाहती थी कि हम अपने आप को खुदकुशी कर लें, ख़त्म कर लें, लेकिन शायद मौसी जो मेरे लिए प्रेयर कर रही थी, फास्टिंग प्रार्थना निरंतर, तो उसका प्रभाव था कि मेरे हृदय में आता नहीं ये तो गलत है, ये बिल्कुल गलत, मैं ऐसा गलती नहीं करूँगी, मेरे मरने के बाद क्या होगा, मेरे परिवार वाले भी फंसेंगे और फिर सब लोग मुझे बुरा समझेंगे कि ये लड़की गलत थी इसीलिए मर गई। तो ये सारी चीज़ें। और वो मेरी मौसी जी एक भाई को, जो वो भी मसीह में विश्वास करते थे, उनको भेजा कि जाओ मेरी बेटी एक है लखनऊ में, उससे मिल लेना, देख लेना और उसके लिए दुआ कर देना। तो वो भाई मेरे से मिलने आए और उन्होंने प्रभु यीशु मसीह के बारे में मुझे फिर से बताया कि किस तरह यीशु मसीह ने मेरे लिए क्रूस पे कुर्बान हुए हैं और जो है कि उन्होंने मेरे पापों के लिए मारे गए, गाड़े गए मुर्दों में से जी उठे हैं। और फिर भाई के द्वारा मुझे इंदिरा नगर लखनऊ चर्च का जो है एड्रेस बताया गया कि सिस्टर आप वहाँ पर आइए और आप पूरी तरह से आज़ाद हो जाएंगी। और फिर मैं जो है कि संडे के दिन चर्च गई और वहाँ सब लोगों ने मिल के मेरे लिए प्रार्थना करी। और मैं धीरे धीरे जो है कि पहले हफ्ते में तो नहीं, लेकिन दूसरे हफ्ते, तीसरे हफ्ते में, क्योंकि दुष्टात्मा जब आती थी तो बोली कितने लोगों को तुम निकालोगे, हम एक नहीं है पूरी सेना है। सो हर संडे को कुछ कुछ दुष्टात्माएं जो है छोड़ छोड़ के जाती रही। दो तीन संडे तक वो दुष्टात्मा धीरे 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 छोड़ के गई।
और एक संडे की मैं घटना शेयर करना चाहती हूँ कि जो विशेष है मेरे लिए वो ये है कि शनिवार को ही के दिन ही, क्योंकि मैं जैसे ही चर्च से आती थी तो थोड़ा हल्कापन तो होता था, लेकिन फिर से मेरी तबीयत जो है कि कहीं दर्द, कहीं डर, कहीं जो है कि चक्कर आना और पूरी इतना ज़्यादा वीकनेस थी मेरे शरीर में कि जो है कि मुझे चर्च बिल्कुल जाने का मन नहीं करता था। सो जब अंतिम छुटकारा था मेरा तो उस समय जो है कि सैटरडे का दिन था और जो हमारी पास्टर अंकल की जो वाइफ है, जो चार्ल्स आंटी हैं, परमेश्वर उनको बोझ दिया कि मेरे लिए स्पेशल प्रार्थना करने के लिए कि उसके छुटकारे के लिए तुझे प्रार्थना करना है और आज और आज या जीवन या मौत दो में से एक ही जो है फैसला है। और उनको बोझ दिया प्रभु ने प्रार्थना करने का और वो शाम को ही खाना पीना बना करके और अंकल क्योंकि पास्टर अंकल के उनको सुबह मैसेज देना था तो वो मैसेज तैयार कर रहे थे और आंटी उनको बोल करके चली गई प्रार्थना करने के लिए, मैं जा रही हूँ प्रार्थना करने। और जब वो प्रार्थना करने लगी मेरे लिए जो है कि घुटने पर, तो आ, वो जो है कि एक एक जो है कि चिन्ह देखती जा रही थी प्रार्थना में, और जो कि दुष्ट आत्माएं जो है कि रूप बदल बदल के बदल, एक दुष्ट आत्मा नहीं बहुत ढेर सारी दुष्ट आत्माएं जो है बारी बारी से बारी बारी से एक एक दुष्ट आत्मा जो उनके सामने आती गई आती गई आती गई। और एक तरफ तो ये डर था इनके अंदर, लेकिन इन्होंने हियाव के साथ जो है हिम्मत नहीं आ रही और कंटिन्यू जो है प्रार्थना करती रही, प्रार्थना करती रही। वो एक एक दुष्ट आत्माओं को जो है यीशु के नाम से उसकी शक्ति को बांटती गई, बांटती गई।
और ऐसे ऐसे करके जो है कि जितनी दुष्ट आत्माएँ आती गई आती गई आती गई, कह रहे थे एक दो दुष्ट आत्माएं नहीं, मतलब इतना ढेर सारी दुष्ट आत्माएँ उनको दिख रही थी बारी बारी से बारी बारी से अलग अलग रूप अलग अलग रूपों में, और वो सबको यीशु के नाम से बांटती जा रही थी, बांटती जा रही थी और बस केवल प्रभु के अनुग्रह को मांग रही थी। परमेश्वर उस बेटी पे तो अपने अनुग्रह को उड़ेन दे, मुझे उस बेटी का जो है कि प्राण जो है कि चाहिए वो नष्ट न होने पाए प्रभु, परंतु हम चाहते हैं कि उस बेटी को जीवन मिले।
जहाँ एक तरफ चार्ल्स आंटी प्रार्थना करने में लगी हुई थी, आत्मिक युद्ध लड़ रही थी विद्या के लिए, वहीं दूसरी ओर शैतान ने अपना पूरा जोर लगा दिया था कि आज तो विद्या को ले ही जाना है। विद्या ने यह महसूस किया कि मौत से पहले कैसा अनुभव होता है इंसान को।
और उसी रात जिस रात आंटी प्रार्थना कर रही थी शनिवार की रात में, उसी रात मेरी जो पोजीशन थी रात की कि मैं लगभग 11-12 बजे रात में मुझे लग रहा था कि ढेर सारी काली काली आकृतियाँ जो है कि हमारे घर में मेरे बदन को उठा करके ऊपर आसमान की ओर, जैसे छत को चीरते हुए हम आसमान पे जो है लेके जा रही शक्तियाँ, और जैसे आसमान की ओर लेके जा रही, जितना ऊपर हम चले जा रहे हैं उतना ही मेरा दम घुट रहा, लग रहा कि मैं मरने पर हूँ, बिल्कुल मेरी जान निकल जाएगी और सांस लेने में बिल्कुल मुझे मतलब बहुत ही तकलीफ हो रही थी। जितने मैं ऊपर चली जा रही थी उतना ही मुझे जैसे लग रहा कि अब मैं मरने को अब नहीं बचूंगी। फिर आ, क्योंकि शरीर तो मेरा काम नहीं करता है, मेरा दिमाग पूरा चल रहा था और मेरा अगर कोई सच्चा ईश्वर है तो मुझे बचा ले, अगर इस संसार में कोई भी सच्चा ईश्वर है तो वो मुझे बचा ले, क्योंकि मैं मरना नहीं चाहती हूँ, मैं जीना चाहती हूँ। और ये मुंह से तो सब नहीं, लेकिन मैंने मेंटली सोचा और बहुत ही मेरे हृदय की और दिल की आत्मा की पुकार थी उस समय। और फिर ऐसे करते करते काफ़ी देर हो गया उनको, रात में करीब 3-4 बज गए। और फिर जो है कि लास्ट में उन्होंने जो एक सीन मतलब उन्होंने चिन्ह देखा कि एक ऐसी औरत आई है जो कि पारदर्शी वस्त्र में है, वो हट ही नहीं रही थी, थोड़ी देर के लिए मतलब हट जा रही थी, फिर आ जा रही थी, फिर थोड़ी देर के लिए गायब हो जाए, फिर आ जा रही थी। और प्रार्थना करते करते जब बातें बातें यीशु के लहू से बातें बातें, फिर जो है कि लास्ट में जब उन्होंने प्रार्थना किया यीशु के लहू को आ, आ, से बाधा, और फिर जो है कि आ, जब उन्होंने कहा प्रभु अनुग्रह को उड़े, अनुग्रह दे प्रभु अनुग्रह दे, और जैसे अनुग्रह को मांगा और फिर परमेश्वर का धन्यवाद देती हूँ ऐसी आंटी के लिए जिन्होंने बोझ के साथ प्रार्थना किया, और फिर वो दुष्ट आत्मा धीरे धीरे मेल्ट होने लगी वहीं पे, और जो है कि और वो पिघलने लगी, उसकी शक्ति जो है कि ख़त्म होने लगी, और थोड़ी देर के बाद वो दुष्ट आत्मा गायब हो गई वहाँ से। और इसके बाद से जो है कि फिर आंटी को बहुत अच्छा लगा और ऐसा लगा उनको अंदर से कि अब बेटी बच गई है। और फिर इसके थोड़ी ही देर बाद वो सारी जो दुष्ट आत्मा की सेनाएं थी वो धीरे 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 जो है आपको नीचे लेके आई। और मेरे बिस्तर पर एक दो हाथ ऊपर से ही ऐसे कोई सामान गुस्सा में पटकते हैं, वैसे दुष्ट आत्मा ने मुझे ऐसे पटक किया। और पट, जैसे ही मतलब दुष्ट आत्मा ने मेरे को ऐसे पटका, वैसे ही मुझे लगा कि मेरे शरीर में बिल्कुल ताकत नहीं है, बिल्कुल बर्फ की तरह शरीर ठंडा और एकदम लकड़ी की तरह एकदम टाइट हो गया था। जो जैसे पोजीशन में हाथ पैर था वैसे ही पड़ा रहा। और मैं कोशिश कर, मेरा दिमाग पूरा काम कर रहा लेकिन शरीर बिल्कुल नहीं चल रही है। थोड़ी देर के बाद जो है धीरे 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 उंगलियां हिलाना शुरू किए और करीब ये करने में आधा घंटा पौना घंटा मुझे पूरा हाथ पैर हिलाने में लगा। और इसके बाद जो है कि मैंने क्या देखा स्वप्न, मैं स्वप्न देखी लगभग चार बजे भोर के टाइम में कि प्रभु यीशु मसीह जो है कि हमको बुला रहे, बेटी मैं आ रहा हूँ, बेटी मैं आ रहा हूँ। और मैं रोए जा रहे थे, मेरे खूब आंसू बह रहे थे और इतने ज़्यादा आंसू गिर रहे थे मेरे आँख से कि मैं बस प्रभु, मुझे पता था कि मैं बच गई हूँ, प्रभु ने बचा लिया है, बट जो है कि यकीन नहीं हो रहा था और मेरे आंसू रुक ही नहीं रहे थे। तो इसी बीच में जो है मुझे कान में आवाज़ आना, बेटी मैं आ रहा हूँ, बेटी मैं आ रहा हूँ, बेटी मैं आ रहा हूँ, मैं आ गया बेटी। और जैसे यीशु मसीह आए और मेरे को गले लगाया, मेरे आंसू को पोछा और मेरे सर पे हाथ रखकर ऐसे सहलाया और बेटी मैंने तुझे पा लिया है, मैंने तुझे शैतान के हाथों से छीन लिया है तेरे प्राणों को, अब कोई तुझे हानि नहीं कर सकता, कोई नुकसान नहीं, क्योंकि शैतान को मैंने हरा दिया है और मैंने तेरे जीवन को उसके हाथों से छीन लिया है।
और उसके बाद जो है धीरे धीरे मैं और मेरा परिवार समस्याओं से और दुखों से आज़ाद होते गए। फिर 19 फरवरी 2006 में मैंने पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से पानी का बपतिस्मा लिया और प्रभु जो है कि मुझे सारी बीमारी से और दुष्ट आत्मा से आज़ाद कर दिए। इसके बाद जो है कि क्योंकि माँ नहीं बन सकती थी तो एक चिंता थी और मैं छुटकारा पाने के बाद जब पवित्र आत्मा को प्राप्त किया तो मैं मिनिस्ट्री में जो है कि प्रभु का प्रचार करने या अपनी गवाही को बांटने के लिए लोगों को यीशु मसीह के बारे में बताना शुरू किया। और जब किसी को मैं यीशु मसीह के बारे में बताती थी, क्योंकि चार साल हो गए थे मुझे दो हज़ार पाँच में मैंने यीशु मसीह को ग्रहण किया और 2006 में 19 फरवरी को मैंने बपतिस्मा लिया। इसके बाद जो है कि जब मैं प्रभु के बारे में लोगों को अपनी गवाही को शेयर करती कि किस तरह से प्रभु यीशु मसीह ने मुझे छुटकारा दिया है, तो लोग बोलते हैं कि तेरे पास तो बच्चे नहीं हैं, इतने साल तेरे शादी के हो गए, क्योंकि 98 में मेरी शादी हुई थी और अट्ठानवे से लेकर के मैं बोलती थी कि मेरा अट्ठानवे में इतने साल शादी के हो गए हैं। तो लोग बोलते तुम्हारे पास तो खुद बच्चे नहीं, अगर यीशु मसीह में इतना शक्ति है तो पहले तुम्हें बच्चे होने चाहिए हैं, तभी आप दूसरों के लिए प्रार्थना कर सकते हो। तो ये बात मुझे चुभती थी। मैंने कहा ये बात तो सही है कि जब मैंने जाँच कराया, अल्ट्रासाउंड करवाया डॉक्टर के पास, तो वहाँ पर डॉक्टर ने बताया कि आप एग बनना जो है बंद हो गया है और ओवरी में जो दाने निकले हैं, अगर हम ऑपरेशन भी करेंगे तो इम्पॉसिबल, आप माँ बने या ना बने कोई गारंटी नहीं है। तो फिर मैंने ट्रीटमेंट बिल्कुल बंद कर दिया। हमने कहा नहीं, हमें ज़रूरत नहीं है और मेरा प्रभु यीशु मसीह काफ़ी है। मेरे हस्बैंड हमेशा समझाते थे कि जो हमें मौत से बचा सकता है, दुष्ट आत्मा और बीमारी से आज़ाद कर सकता है, वो हमें बच्चे की भी आशीष दे सकता है। और हमारा भरोसा प्रभु यीशु मसीह पर है, क्योंकि वो डॉक्टरों का डॉक्टर है। सो, एक बार मैं टीवी देख रही थी अपने घर में और पॉल दीना करण का मैसेज आ रहा था और वो लास्ट में मैसेज देने के बाद तीस मिनट के बाद उन्होंने प्रार्थना करना शुरू किया और वो जो है कि निसंतान दंपतियों के लिए प्रेयर कर रहे थे और मैं बैठ के बड़े ध्यान से उनके मैसेज को सुन रही थी। सो पॉल दिनाकरण ने आ, मेरे नाम को लेके पुकारा, Vidya Prakash, sistervidya prakash, आपके पास बच्चे की आशीष नहीं है और परमेश्वर आपको बोल रहा है कि जो शैतान ने आपकी कोख को बंद कर दिया कर दिया है, परमेश्वर उसको इसी साल खोलेगा। और वो जनवरी का महीना था 2008 में, और जैसे उन्होंने मेरा नाम लिया sistervidya prakash, मेरे आँख से आंसू बहना शुरू हो गया और मुझे लग रहा है कि बिल्कुल गरम गरम जो है कि मेरा पूरा बदन हो गया, जैसे लग रहा है कि बिल्कुल आग सा एकदम मेरा शरीर जलने लगा। और कि मैंने इन, मेरे आँख से इसलिए आंसू बह रहे थे, प्रभु तू कितना महान है, ये भाई को तो मैं जानती भी नहीं और ये मेरे नाम को कैसे जानते हैं। लेकिन वो अंतर्यामी परमेश्वर है, वो हृदय मनो का जांचने वाला परमेश्वर सब कुछ जानता है। और जब उन्होंने बताया, मैंने अपने हृदय पर हाथ रखा, मैंने विश्वास से ग्रहण किया कि मैं विश्वास करती हूँ प्रभु कि तू इसी साल जो है मेरी कोख को खोलेगा और मुझे जो है कि संतान से आशीष करेगा। और जैसे मैं जनवरी में प्रोफेसी हुई थी और मैं हस्बैंड वाइफ दोनों लोगों ने विश्वास किया और हर शनिवार को जो है कि उपवास प्रार्थना करना शुरू किया कि प्रभु तेरी इच्छा है, हम तेरे ठहराए हुए समय का इंतज़ार करेंगे और हम विश्वास करेंगे कि तू निश्चित रूप से हमें बच्चे की आशीष देगा। और परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं कि सितंबर 2008 में मैंने एक बेटी को कंसीव किया और परमेश्वर ने अद्भुत रीत से जो है कि हमें एक सुंदर बेटी से 7 जून 2009 में आशीषित किया और 3 साल के बाद एक बेटे से भी आशीषित किया। सो मैं परमेश्वर का धन्यवाद देती हूँ कि सच में जो मनुष्य के लिए असंभव है वो परमेश्वर के लिए संभव है। सो, परमेश्वर को सारा आदर महिमा मैं देती हूँ। और इसके बाद जो है कि मेरे हस्बैंड इलाहाबाद में जो तैयारी कर रहे थे और वहाँ से उन्होंने ला किया, फिर एमए किया और फिर वो लखनऊ में मेरे साथ शिफ्ट हो गए। उनके पास कोई जॉब नहीं थी। फिर हम लोग प्रार्थना कर रहे थे कि परमेश्वर आपकी मर्ज़ी क्या है, आप जो मुझे दुष्टात्मा से आज़ाद किए, आपने मुझे बीमारी से आज़ाद किए, श्राप से और जो है पाप से आज़ाद किए और मुझे बांझपन से आज़ाद किया परमेश्वर। सो प्रभु हमें विश्वास है कि आप एक अच्छी जॉब से भी ब्लेस करेंगे। आ, फिर जो है कि हम लोग प्रार्थना करना शुरू किए हस्बैंड वाइफ, और बड़े अद्भुत रीत से परमेश्वर ने जो है आ, मेरे हस्बैंड का आ, जो लॉ में जो है कि एडवोकेट के लिए रजिस्ट्रेशन हुआ और नियुक्ति हुई। और मेरे हस्बैंड इस समय वकालत का कार्य कर रहे हैं और मैं परमेश्वर का धन्यवाद देती हूँ कि परमेश्वर प्रतिदिन हमें और हमारे परिवार को आशीषित करता है, सुरक्षा देता है और संभालता है। और प्रतिदिन जो है हमें सत्य और धार्मिकता और पवित्रता के मार्ग में चलने में अगुवाई करता है और अनुग्रह प्रदान करता है। आज हम प्रभु यीशु मसीह में अति आनंदित हैं और गवाह हैं। सचमुच प्रियो, जो मनुष्य के लिए असंभव है वो परमेश्वर के लिए संभव है। और केवल प्रभु यीशु मसीह ही है जो हमें पाप से, श्राप से, दुष्टात्मा, शैतान और नरक से जो है आज़ाद कर सकता है। जब मैं पाप में थी, श्राप में थी, बीमारी में थी, निराशा में थी और शैतान के चंगुल में फंसी हुई थी, तब मुझे कोई गुरु, कोई स्वामी, कोई अवतार, कोई ज्ञान, कोई धर्म हमें ठीक नहीं कर सका। लेकिन जैसे मैंने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया और यीशु मसीह को अपने जीवन का उद्धार करता और स्वामी के रूप में ग्रहण किया और अपने जीवन को प्रभु यीशु मसीह के हाथों में समर्पित किया, वैसे ही प्रभु यीशु मसीह ने मुझे पाप, श्राप, दुष्टात्मा, बीमारी और शैतान और नरक से भी स्वतंत्र कर दिया। मैं सारा आदर, सारा महिमा परमेश्वर को देती हूँ कि वो सच में जिंदा परमेश्वर है और जो हमें पूरी तरह से मेरी समस्याओं से आज़ाद किया है वो आपको भी आज़ाद करने की सामर्थ्य रखता है। यदि आपको लगता है कि चारों तरफ से दरवाजे बंद हो गए हैं तो प्रभु यीशु मसीह के पास एक बार आप विश्वास करके देखें और निश्चित रूप से परमेश्वर आपको भी छुटकारा दे सकते हैं, क्योंकि वचन में लिखा है, चख कर देखो कि यहोवा कितना भला है।